ओम नमः शिवाय, जय महाकाल। आप सबको पता होगा कि कल है पुत्रदा एकादशी। पूज्य गुरु जी की कथा से सुन के बहुत अच्छे से आपको बताऊंगा, बहुत ही सुंदर तिथि है। अगर आपको पुत्र चाहिए तो पुत्र प्राप्ति के लिए बहुत ही सुंदर सा और छोटा सा उपाय ज़रूर करिएगा, ठीक है। लेकिन सबसे पहले आपको मैं दो चीज़ें बता दूं। सबसे पहली चीज़ आपको कि इस उपाय को सिर्फ और सिर्फ पुत्रदा एकादशी के दिन ही किया जाता है और कभी नहीं करते। जो पुत्रदा एकादशी होती है साल में सिर्फ और सिर्फ दो बार पड़ती है। कब? साल में दो बार। जो पहली बार पड़ती है वो आपकी पड़ती है सावन के महीने में। कब पड़ती है? सावन के महीने में। और जो दूसरी पुत्रदा एकादशी पड़ती है वो पौष के महीने में पड़ती है, जो कि देखिए आपका कल है, ठीक है। तो कल है पुत्रदा एकादशी। करना क्या है समझो, स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा खीर, दिख रही है खीर। इसी तरीके से आपको बस एक छोटी सी कटोरी में खीर बना लेनी है और पहुंच जाना है उसको लेकर के महादेव के शिवलिंग के पास मंदिर में। सुबह करना चाहो सुबह कर लो, शाम को करना चाहो तो शाम को कर सकते हो, ठीक है। पहुंच गए। पहुंचने के बाद आपको एक काम और करना होगा। काम क्या है कि आपको एक घी का दिया गोल बत्ती का, फिर से बोल रहा हूँ, घी का दिया गोल बत्ती का आपको सबसे पहले पहुंचते ही लगाना है महादेव के शिवलिंग के पास में, ठीक है। उसके बाद जो आप अपने साथ लेके गए हैं खीर बना करके घर से, उस खीर का भोग महादेव के शिवलिंग के पास लगाएंगे। इनके ऊपर मत रख दिया करो कोई भी चीज़, यहाँ पर एक बार टच करा दो, उसके बाद यहीं पे नीचे कहीं पे रख दो, ठीक है। रख दिया। पहला काम आपने किया, एक घी का दिया गोल बत्ती का लगाया, और दूसरा काम आपने क्या किया, आपने खीर जो बना के अपने घर से लेके गए हो उसका भोग लगा दिया, ठीक है। अब देखो यहीं से सारा उपाय शुरू होता है। जो तीसरा उपाय, जो तीसरा काम है वो क्या करना है, लेकिन उससे पहले वीडियो को आप लाइक करो और आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, ठीक है। जो तीसरा काम होगा, देखो जब आप किसी भी महादेव के शिवलिंग के पास जाओगे ना तो उनके ऊपर बेलपत्र जरूर समर्पित रहती है, चढ़ी होती है। आपको क्या करना है, दो बेलपत्र यहाँ पर शिवलिंग के ऊपर से उठा लेना है। उनसे उठाना, महादेव मैं इसको एक औषधि के तौर पर उठा रही हूँ या फिर उठा रहा हूँ। उठा करके अगर इस उपाय को पत्नी कर रही है तो आप क्या करेंगे, उसी महादेव के चौखट पर बैठ करके जो दो बेलपत्र आपने उठाई है उस दो बेलपत्र में से एक बेलपत्र को चबा चबा करके, कूच कूच करके आपको वहीं पर चौखट पर ही बैठ करके खा लेना है और महादेव से कामना करनी है कि हमें पुत्र हो या फिर पुत्री हो। मैं तो देखो, मैं किसी चीज़ में भेदभाव नहीं करता, चाहे पुत्र हो या फिर पुत्री हो, कोई भी हो, हमारे घर में संतान होना चाहिए, ठीक है। तो आप इस उपाय को जिस भी वजह से कर रहे हो मुझे नहीं मतलब, लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि हमें किसी भी तरीके से भेदभाव नहीं करना चाहिए। हमें जो भी चाहिए हमें वहाँ पर बैठ के मांग लेना है। पुत्र चाहिए पुत्र मांग लो, पुत्री चाहिए पुत्री मांग लो, ठीक है। वहाँ पर बैठ करके खा लेना चबा चबा के। जो दूसरी बेलपत्र आपके हाथ में है उस दूसरी बेलपत्र को ले जाना और अपने हस्बैंड को, अपने पति को देना खाने के लिए। उनसे भी कहना कि वहीं पर घर में ही बैठ करके चबा चबा करके उस बेलपत्र को खा लें, ठीक है। इसी का उल्टा करेंगे, अगर इस उपाय को हस्बैंड कर रहे हैं तो आपको चौखट पर बैठ के चबा चबा के खाना है और जो दूसरी बेलपत्र है उसको ले जा करके अपनी पत्नी को देना है। यह काम सिर्फ और सिर्फ पुत्रदा एकादशी को ही किया जाता है और किसी दिन नहीं करते, ठीक है। हर एक उपाय का अपना दिन होता है, अपना टाइम निर्धारित होता है, ठीक है।
मैंने कोशिश की है अच्छा समझाने की। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए। कुछ पूछना हो, नहीं समझ में आया, नीचे कमेंट में पूछें। आवाज़ जो भी लोग पहली बार सुन रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और वीडियो को बंद करने से पहले एक बात बता दूं कि किसी भी तरीके से भेदभाव मत करिए कि पुत्र हो चाहे पुत्री हो, कोई संतान घर में होना बहुत ज़रूरी है, तो आप उस कामना से इस उपाय को करिएगा, ठीक है। ओम नमः शिवाय, जय महाकाल।